आज हम बात करेंगे साल 2021 के आखिरी चंद्र ग्रहण के बारे में। जानेंगे सदी का सबसे लंबा ये ग्रहण कितने समय तक रहेगा, यानी कि इसका एग्जैक्ट टाइम क्या है जिस समय पर आपको विशेष सावधानी बरतने की ज़रूरत है। दोस्तों, पूर्णिमा तिथि पर सूर्य और चंद्रमा के मध्य पृथ्वी आ जाने पर पृथ्वी की छाया जब चंद्रमा पर पड़ती है तो यह भाग काला दिखने लगता है। तब चंद्र ग्रहण का प्रभाव आपको देखने को मिलता है। चंद्रमा का पीड़ित होना हर तरीके से चंद्र ग्रहण बन जाता है। दोस्तों, इस बार चंद्रमा बेहद पीड़ित अवस्था में होगा, क्योंकि लंबे समय तक चंद्र ग्रहण का प्रभाव दिखाई देगा। इस बार का चंद्र ग्रहण आंशिक ग्रहण रहेगा, इसलिए सूतक काल मान्य नहीं होगा। भारत में आसाम और अरुणाचल प्रदेश के कुछ हिस्सों में यह ग्रहण दिखाई देगा, लेकिन अमेरिका, उत्तरी यूरोप, पूर्वी एशिया, ऑस्ट्रेलिया और प्रशांत महासागर के कुछ हिस्सों में ये ग्रहण ज़रूर दिखाई देगा। दोस्तों, हालाँकि भारत में बाकी जगहों पर यह ग्रहण दिखाई नहीं देगा, लेकिन इसका प्रभाव ज़रूर रहेगा। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार ग्रहण पर जब चंद्रमा पीड़ित अवस्था में रहता है तो उसका नकारात्मक प्रभाव सबसे पहले आपके मन और आपके शरीर पर पड़ता है। कुछ लोगों के शरीर पर इसका नकारात्मक प्रभाव कई बीमारियों के रूप में देखा जाता है। विशेषकर बुज़ुर्गों पर, बच्चों पर और गर्भवती महिलाओं पर इसका नकारात्मक प्रभाव अधिक रहता है और प्रत्येक व्यक्ति का मन ग्रहण के दौरान कई प्रकार की उलझनों से उलझा रहता है, मन विचलित रहता है, कंफ्यूजन की स्थिति बढ़ जाती है, एक भय का आपको आभास रहता है, क्योंकि दोस्तों मन का कारक यानी कि चंद्रमा जब पीड़ित होगा तो मन पर ज़रूर असर पड़ेगा। लेकिन कुछ चीज़ों का ध्यान रखकर आप इस ग्रहण के प्रभाव से बच सकते हो। दोस्तों, इस बार वृषभ राशि और कृतिका नक्षत्र पर यह ग्रहण लगेगा, जिसके कारण वृषभ राशि के जातकों को और विशेषकर कृतिका नक्षत्र के जातकों को अधिक ध्यान देने की ज़रूरत है। आपके जीवन में कोई ना कोई उथल पुथल आने वाले पंद्रह दिनों में ये ग्रहण ला सकता है, इसलिए ध्यान दीजिएगा, विशेष उपाय ज़रूर कीजिएगा। जो भाग में ग्रहण नहीं दिखाई देगा, आप इस समय में अगर ज़रूरी ना हो तो घर पर रहें, घर के कपाट बंद रखें, पर्दे ढक कर रखें, मंदिर के कपाट विशेषकर बंद रखने होंगे। किसी भी मूर्ति को ग्रहण के समय ग्रहण दिखे चाहे ना दिखे, आपको नहीं छूना है और ग्रहण समाप्त होने के बाद मंदिर की साफ़ सफ़ाई करने के बाद जोत लगाइएगा। साथ ही साथ खरीदारी करने से, किसी भी मांगलिक कार्य से आज के दिन आपको बचना होगा। इससे अधिक आपको कोई भी सावधानी बरतने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन जहाँ पर ग्रहण दिखेगा वहाँ पर सारी सावधानियाँ बरतिएगा। ग्रहण के समय घर से बाहर बिल्कुल मत निकलिएगा। ग्रहण के दौरान कुछ भी खाना या पीना नहीं है। ग्रहण के समय विशेषकर मंदिर के कपाट आपको भी बंद रखने हैं। साथ ही साथ ग्रहण के समय गर्भवती महिला विशेषकर घर में रही, आपको नाखून नहीं काटने हैं, बाल नहीं कटवाने हैं। दोस्तों, सिर्फ़ इन छोटी छोटी चीज़ों का ध्यान रखकर और चंद्र बीज मंत्र का जाप कर कर आप अपने चंद्रमा को शांत कर कर रख सकते हो। साथ ही साथ अगर बात करें समय की, हम भारत के समय के अनुसार बता रही हैं, आपको भारत के समय के अनुसार ग्रहण का टाइम सुबह 19 तारीख को ग्यारह बजकर चौंतीस मिनट पर शुरू होगा और शाम पांच बजकर उनसठ मिनट पर समाप्त होगा। वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।